बॉलिवुड की हर खबर के लिए प्रस कीजिए बेल आइकन और जुडे रहे ये वाट्स अप बॉलिवुड के साथ हेलो एवरिवन वेलकम टू वाट्स अप बॉलिवुड इंडियन क्रिकेट टीम के पूर्व कैप्टन और बी सी सी आई के अध्यक्ष सौरभ गांगुली की लाइफ बड़े पर आने वाली है सौरभ गांगुली ने अपने बायोपिक के लिए मनजूरी दे दी है ये एक बहुत बड़ी बजट वाली फिल्म होगी न्यूज 18 बांगला से बातचीत में बी सी सी आई अध्यक्ष सौरभ गांगुली ने कहा हाँ मैंने अपने बायोपिक के लिए मनजूरी दे दी है ये एक हिंदी फिल्म होगी अभी तक डारेक्टर के नाम का खुलासा नहीं हुआ है सभी चीज फाइनल होने में थोड़ा वक्त लगेगा रिपोर्ट की माने तो फिल्म के स्क्रिप्ट लिग दी गई है रिपोर्ट के मताबिक रनबीर कपूर सौरभ गांगुली के रोल के लिए फर्स चोईस है दूसरे एक्टर से भी बातचीत चल रही है भारतिय क्रिकेट टीम के पूर्व कैप्टन और BCCI के अध्यक्ष सौरभ गांगुली की जिन्दगी बड़े परदे पर आने वाली है जब से ये खबर सभी के सामने आई तभी से फैंस बहुत जादा एक्साइटिड हो गए है खबरों की माने तो बायोपिक में लॉट्स के मैदान पर टीम इंडिया की जीत और सौरभ गांगुली कैसे BCCI के अध्यक्ष बने ये सब उनकी बायोपिक में दिखाया जाएगा जैसे ही ये खबर आई सोशल मीडिया पर लोग अलग-अलग रियक्शन्स देने लगे खास कर इस बात पर कि रनबीर कपूर को इस फिल्म में सौरभ गांगुली का किरदार निभाने का मौका दिया जा रहा है आए जानते हैं लोगों का क्या रियक्शन है एक यूजर ने लिखा रनबीर is a good actor but he is nowhere close to दादा Like Sanjay Dutt's biopic, he will work fake only Naveen Polichetti or Vikrant Messi are close to Dada's look and are great actors, they may perform better Another user wrote, Dada, please do not allow any Bollywood druggies to play your role, it will tarnish your image Jaihin, hashtag boycott Bollywood Another one wrote, Bengali actors are good choice for Saurav Gangli's biopic Another one wrote, What rubbish, Ranbir is good and all but he is not even close Another one suggested, South superstar Surya sir is more suitable actor for this role Another user wrote, If a biopic on Dada is being made, I think these two can probably ace it, just saying And he suggested two Bengali actors Another one wrote, Completely agreed, Ranbir Kapoor is a phenomenal actor, no doubt But it would be horrendous to take non-Bengali actor in Dada's biopic Param will kill it if he is chosen Another user suggested, Abhishek Bachchan He wrote, Abhishek Bachchan is better choice than that Well, user can in comments के बारे में आप क्या सोचते हैं क्या आपको भी लगता है कि Ranbir Kapoor को Saurav Gangli के biopic में नहीं लेना चाहिए Comments के जरिए हमें जरूर बताईए और ऐसे ही updates के लिए देखते रहें What's Up Bollywood क्या आपको क्या आपको क्या आपको झाल झाल